Hi everyone, what's up, welcome to Apna College। और आज की वीडियो में हम कवर करने वाले होंगे doubly linked list. ये एक और तरह की linked list है और हम इस पे कवर कर रहे होंगे इसमें इंसर्शन कैसे करते हैं, डिलीशन कैसे करते हैं और ये कैसे डिफरेंट होती है हमारी सिंगली linked list से। तो यार doubly linked list में जो हमारा नोड स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ा सा चेंज हो जाता है। हमारा जो नॉर्मली सिंगली linked list में नोड स्ट्रक्चर होता है उसमें दो वैल्यूज़ होती हैं, है ना, एक डेटा होता है, एक नेक्स्ट होता है। तो यहाँ पे एक और फील्ड वैल्यू आ जाती है जो कि होती है प्रीवियस। प्रीवियस क्या कर रहा होगा, जैसे यार नेक्स्ट जो है वो नेक्स्ट नोड का एड्रेस स्टोर करके रखता है, ऐसे ही प्रीवियस जो है वो प्रीवियस नोड का एड्रेस स्टोर करके रख रहा होगा। तो यहाँ पे इसका फ़ायदा ये होगा कि पहले तो हम एक ही डायरेक्शन में मूव कर पा रहे थे, है ना, हम हेड से जो हमारा लास्ट नोड है उस डायरेक्शन में मूव कर पा रहे थे, बट doubly linked list में हम ऑपोजिट डायरेक्शन में भी मूव कर पाएंगे। तो मेरी जो doubly linked list होगी वो कुछ ऐसी दिख रही होगी यार कि हर एक नोड पे एक नेक्स्ट होगा पॉइंटर और एक प्रीवियस पॉइंटर होगा, राइट। और जो पहला नोड है मेरा उसका जो प्रीवियस पॉइंटर है वो पॉइंट कर रहा होगा टुवर्ड्स नल, और जो मेरा लास्ट नोड है उसका नेक्स्ट पॉइंटर कर रहा होगा टू नल, ठीक है। तो यार this is doubly linked list, कुछ ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बस फ़ायदा ये है कि हम दोनों डायरेक्शंस में मूव कर पा रहे होंगे। अब आते हैं सीधा इसके इम्प्लीमेंटेशन पे। तो सपोज मेरे को ये एक linked list दे रखी है doubly linked list, और मेरे को यहाँ पे एक नोड ऐड करना है लास्ट में, ठीक है। तो मैं उसके लिए क्या करूँगी यार, सबसे पहले मैं लास्ट नोड तक पहुँच जाऊँगी यूजिंग मेरा टेम्प पॉइंटर, और इसका जो नेक्स्ट है वो पॉइंट करवा दूंगी जो मेरा नया नोड मैं बना चुकी हूँ उस पर। ये करने के बाद जो मैंने नया नोड बनाया है अब इसका प्रीवियस जो है मुझे पॉइंट करवाना पड़ेगा मेरा जो टेम्प नोड है उस पर, और इस नोड का जो नेक्स्ट होगा वो तो पॉइंट कर ही रहा होगा टूवर्ड्स नल, ठीक है। तो यार ऐसे जो है मैं एक नया नोड ऐड कर पा रही हूँ टू the end. अब इसको करते हैं हम इम्प्लीमेंट, और यहाँ पे जो हमारा नोड स्ट्रक्चर है वो चेंज हो रहा होगा। तो मेरे पास यहाँ पे दो की जगह तीन वैल्यूज़ है, एक हो गया डेटा, एक हो गया नोड स्टार नेक्स्ट, और तीसरा हो गया मेरा नोड स्टार प्रीवियस। अब लिखते हैं हमारा जो इंसर्ट एट टेल वाला फंक्शन है, ठीक है। तो पहले वो कवर कर लेते हैं हम, तो आपको समझ में आ जाएगा कि हमारी जो linked list doubly linked list है वो बन कैसे रही है। और यहाँ पे हमने ले लिया वैल्यू। अब सबसे पहले मैंने एक नोड स्टार एन बना लिया, न्यू नोड, ठीक है, और वैल्यू डाल दी इसमें जो मेरे पास गिवन है। अब मैं एक टेम्प पॉइंटर बनाऊंगी जो कि इनिशियलाइज होगा हेड से, एंड हम एक लूप लगाएंगे जब तक टेम्प का नेक्स्ट इक्वल नहीं हो जाता नल के, ठीक है। तो तब तक हम करते रहेंगे temp is equal to temp का नेक्स्ट, और ऐसे हम अपने लास्ट नोड पे पहुंच जाएंगे। अब ये करने के बाद मेरा जो टेम्प ऑफ नेक्स्ट है उसमें स्टोर हो जाएगा एन, एन के प्रीवियस में स्टोर हो जाएगा टेम्प, राइट। तो ऐसे हो जाएगा मेरा इंसर्ट एट टेल। एन का जो नेक्स्ट है वो तो ऑलरेडी नल पे पॉइंट कर ही रहा होगा बिकॉज ऑफ आवर कंस्ट्रक्टर, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारे पास एज केस आ जाता है वो ये है कि जब हमारा हेड जो है वो नल है तो उस केस में हम क्या कर रहे होंगे। तो यार उसके लिए हम एक नया फंक्शन लिख रहे होंगे यहाँ पे इंसर्ट एट हेड, जहाँ पे हम ये वाला जो केस है वो हैंडल कर रहे होंगे। तो वो फंक्शन कॉल करने के बाद हम कर देंगे रिटर्न। अब यार इंसर्ट एट हेड हम कैसे कर रहे होंगे इसको भी आप समझिए यहाँ से। ये मेरे पास डबली linked list गिवन है, मेरे को एक नोड ऐड करना है at the starting of this doubly linked list. मैंने एक नोड बना लिया सबसे पहले जो भी मेरे को ऐड करना है, उसके नेक्स्ट में मैं डाल दूंगी मेरा जो हेड नोड है वो, और जो हेड का प्रीवियस है उसमें डाल दूंगी जो मैंने नया नोड बनाया, और फाइनली जो हेड है उसको पॉइंट करवा दूंगी towards the new node that we have. तो ऐसे हम इंसर्ट एट हेड भी कर लेंगे। तो अब इसको करते हैं कोड इंसर्ट एट हेड, और यहाँ पे हमारे पास आ रहा है हेड एंड वैल्यू। तो सबसे पहले हमने एक न्यू नोड बना लिया यार और इसमें वैल्यू डाल दी। ये करने के बाद एन का जो नेक्स्ट है उसमें वैल्यू डलेगी हेड की, और जो हेड का प्रीवियस है उसमें वैल्यू डलेगी एन की, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दोनों लिंक्स जो हैं वो फॉर्म कर दिए हैं। अब एन का जो प्रीवियस है वो ऑलरेडी नल पे ही पॉइंट कर रहा होगा बिकॉज ऑफ आवर कंस्ट्रक्टर, तो वो हमें स्पेसिफाई करने की ज़रूरत नहीं है। फाइनली जो हेड है उसको मैं पॉइंट करवा दूंगी N, because N becomes my first node. और यहाँ पे जो एज केस है कि हमारा हेड जब नल है, ठीक है, अभी तक कोई भी नोड अगर हमारी डबली linked list में एडेड नहीं है तो वो भी यहाँ पे कवर हो रहा है, है ना। हम बस उस केस में एक ही है तो हमने यहाँ पे हेड जो है नल होगा तो एन का नेक्स्ट नल हो जाएगा। अब लेकिन यहाँ पे जो उसका प्रीवियस है वो हम एक्सेस नहीं कर पा रहे होंगे, है ना। अब जो हमारा एज केस था कि अगर हेड इक्वल टू नल आ जाता है तो यार उसके लिए हमें कुछ यहाँ पे डिफरेंट करना पड़ेगा क्या। यहाँ पे एन का नेक्स्ट जो पॉइंट हो जाएगा नल पे, ठीक है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम होगी कि अगर हेड इक्वल टू नल है तो उसका प्रीवियस हम एक्सेस नहीं कर पा रहे होंगे, ठीक है। तो अगर हेड जो है वो नल नहीं है तभी उस केस में हम ये चीज़ कर रहे होंगे कि आप हेड का प्रीवियस डाल रहे हो एन। तो ये हो गया इंसर्ट एट हेड का फंक्शन, और इसको रन करने के लिए हमें लिखना पड़ेगा जो हमारा डिस्प्ले फंक्शन होता है वो। उसमें कुछ खास नहीं होगा, हम नॉर्मली एक पॉइंटर बना रहे होंगे टेम्प, और वो लगा देंगे लूप जब तक temp not equal to null है, ठीक है। तो तब तक हम क्या करते रहेंगे, हम करते रहेंगे अपना जो भी टेम्प का डेटा है सी आउट, और टेम्प को आगे बढ़ा देंगे। अब फंक्शन को कॉल करने के लिए मैंने सबसे पहले एक हेड बना लिया नल, और अब मैं अपने डबली linked list में कुछ वैल्यूज़ इंसर्ट करने वाली हूँ।
यहाँ पे यार हमने एक एरर लिख रखी है, temp is equal to next not equal to null है, तब तक हमें अपने टेम्प को आगे बढ़ाते चलना है। अब इसको करते हैं यार हम रन, एंड मेरी ये बनी है doubly linked list, ठीक है। और यहाँ पे मैंने जब इंसर्ट एट हेड किया तो मेरे पास ये आ गई, राइट। तो अभी आपको शायद ज़्यादा नहीं आ रही होगी फील अपनी doubly linked list की। डिलीशन करके देखते हैं यार, तो आएगी फील पक्का। अब ये मेरे को यहाँ पे linked list दे रखी है डबली, और मेरे को यहाँ पे सपोज डिलीट करना है हमारा टू वाला नोड, तो मैं क्या करूँगी यार, यहाँ पे वैसे तो हम पहले तक क्या कर रहे थे, जो भी हमने डिलीट करना था नोड उससे पहले वाले नोड तक हम ट्रैवर्स कर रहे थे, बट यहाँ पे मैं उसी नोड तक ट्रैवर्स कर सकती हूँ और उससे पहले और आगे वाले नोड्स जो हैं उनको मैं रीच कर पाऊँगी बिकॉज ऑफ डबली, ठीक है। तो इसमें मैं क्या करूँगी, टेम्प का जो प्रीवियस है राइट वन, इसके नेक्स्ट में डाल दूंगी टेम्प का नेक्स्ट की वैल्यू, ठीक है। और टेम्प का जो नेक्स्ट है थ्री, इसके प्रीवियस में डाल दूंगी टेम्प का प्रीवियस वैल्यू, ठीक है। और फाइनली ये जो मेरा था टेम्प पे जो नोड था उसको मैं कर दूंगी डिलीट, ठीक है। तो ये मेरा डिलीट हो जाएगा ऐसे बीच में से कोई भी अगर मेरे को नोड डिलीट करना है अपनी doubly linked list में। अब इसको करते हैं यार कोड। यहाँ पे मैंने हेड ले लिया और जिस भी पोजीशन का नोड मेरे को डिलीट करना है वो ले लिया, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने एक टेम्प बना दिया जो कि होगा हेड से इनिशियलाइज, और एक काउंट बना दिया ताकि हम अपनी पोजीशन तक पहुंच पाएँ। अब यहाँ पे मेरा लूप लग जाएगा, ठीक है, जब तक temp is not equal to null, क्योंकि हमें ये भी ध्यान देना है कि ट्रैवर्स करते करते मैं कहीं अपने doubly linked list से बाहर ही ना पहुंच जाऊँ, है ना। और count is not equal to position, तो हम उस नोड तक जा रहे हैं जो हमें डिलीट करना है। तो यहाँ पे मैं लिख दूँगी temp is equal to temp का नेक्स्ट, और मेरा काउंट जो है वो इंक्रीमेंट हो जाएगा वन से। अब यहाँ से बाहर निकल के मैं क्या करूँगी यार, मेरे को टेम्प का जो प्रीवियस है मैंने अभी आपको बताया, उसमें उसके नेक्स्ट में मेरे को वैल्यू डालनी है टेम्प की नेक्स्ट की, राइट। और जो टेम्प का नेक्स्ट है उसके प्रीवियस में वैल्यू डल जाएगी टेम्प ऑफ प्रीवियस की, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो चीज़ मैंने आपको समझाई थी कि हम टेम्प के पहले प्रीवियस पे जाएंगे और उसका नेक्स्ट, मतलब कि ये वाला लिंक जो है ये चेंज कर देंगे टू टेम्प ऑफ नेक्स्ट, और टेम्प ऑफ नेक्स्ट पे मतलब ये इसका प्रीवियस माने कि ये वाला लिंक इसको चेंज कर देंगे टू टेम्प ऑफ प्रीवियस, ठीक है। तो यही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है, और ये करने के बाद यार फाइनली हम डिलीट कर देंगे अपना जो भी टेम्प है, क्योंकि टेम्प ही है जो हमने नोड डिलीट करना है, राइट। अब यार यहाँ पे आप एज केसेस के लिए देखो कि क्या हमारा एज केस हो सकता है।
एक चीज़ जो मेरे दिमाग में आ रही है वो ये कि सपोज़ मेरे को जो नोड डिलीट करना है वो है लास्ट वाला नोड, तो यार उस केस में क्या होगा कि उसका जो नेक्स्ट है, राइट, उसका जो नेक्स्ट है उसका प्रीवियस मैं नहीं एक्सेस कर पा रही हूँ, उससे मुझे मिल जाएगी एरर, राइट। तो यार ये वाला जो स्टेप है कि हम temp of next of previous में डाल रहे टेम्प ऑफ प्रीवियस, ये हम तभी कर रहे होंगे जब मेरा टेम्प ऑफ नेक्स्ट नल नहीं है, मतलब कि हम लास्ट नोड पे नहीं है, तो उस केस में मैं ये चीज़, ये वाला स्टेप कर रही होंगी, वरना मैं ये चीज़ नहीं करूँगी, ठीक है। और दूसरा, अगर सपोज मेरा फर्स्ट नोड है जो कि मेरे को डिलीट करना है, मतलब कि पोजीशन जो है वो इक्वल टू वन है, तो यार उस केस में मेरा जो प्रोसीजर है वो थोड़ा सा अलग हो जाएगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक और फंक्शन बना देते हैं एंड हम कंडीशन डाल देंगे कि अगर पोजीशन इक्वल टू वन है तो भाई आप दूसरा फंक्शन कॉल कर दो डिलीट एट हेड, और इसमें मेरा बस हेड जाएगा क्योंकि मुझे पता है कि कौन से पोजीशन पे हमें डिलीट करना है। तो यार अब इसको भी लिख लेते हैं वॉइड डिलीट एट हेड। यहाँ पे सबसे पहले मैं लिख लूँगी जो भी मेरे को डिलीट करना है नोड, उसको मैं पॉइंट करा दूँगी टू डिलीट से, और वो होगा जो मेरा हेड नोड है वो, राइट। अब हेड को मैं आगे ले जाऊंगी, हेड ओ को हेड ऑफ नेक्स्ट पे ले जाऊंगी, और जो हेड का मेरा प्रीवियस है उसको कर दूंगी यार नल, क्योंकि लाइक I said जो पहला नोड होता है उसका प्रीवियस पॉइंट करता है टूवर्ड्स नल, तो मैंने हेड का प्रीवियस पॉइंट करा दिया टूवर्ड्स नल, और लास्टली मैं यहाँ पे डिलीट कर दूंगी हमारा टू डिलीट जो नोड है, राइट। और यहाँ पे भी हमने कर दिया था, ठीक है। तो यार ये हो गया हमारा delete function for doubly linked list. इसको अब देखते हैं कि ये चल रहा है या नहीं। तो यार ये थी मेरी doubly linked list, और मैंने जो पोजीशन है वो फिफ्थ पोजीशन वाला नोड डिलीट करने की कोशिश करी है यहाँ पे, तो लास्ट से वो डिलीट हो गया है, राइट। और यहाँ पे अगर मैं इसको वन डाल देती हूँ तो देखते हैं कि क्या मेरा डिलीट एट हेड वाला जो कोड है वो सही चल रहा है या फिर नहीं। तो यार यहाँ पे मेरा डिलीट एट हेड भी सही हो रहा है, तो I can say कि ये सही चल रहा है। And this was insertion and deletion in doubly linked list. इसका स्ट्रक्चर जो है आप लोगों को समझ में आ गया कैसे डिफरेंट होता है हमारे सिंगुलर linked list से, और doubly linked list में हमें ट्रैवर्स करना जो है वो और ईजी हो जाता है। So that's all about doubly linked list and I will see you in the next video. Bye bye.